नमस्कार मित्रों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल अनपमन्था में दोस्तों एक इमेल के माद्यम से एक मित्र ने मुझसे प्रश्ण किया है ये एक व्यक्ति है जिसकी साधी मई मा में होती है और उसकी पत्नी जुलाई मा में एक बच्चे को जन देती है तो उस बच्चे का पिता या बाप कौन होगा वो व्यक्ति जिससे उस इस्त्री या महिला की साधी मई मा में हुई है या फिर कोई अन्य व्यक्ति दोस्तों ये प्रस्ट बच्चे की धर्मजता से सम्मंदित है उस पैदा हुए बच्चे का पिता कौन है ये जानने के लिए हमें जाना होगा भारती साच अधनियम 1872 की धारा 112 में जिसमें लिखा है अगर वैद विवा के दोरान किसी इस्त्री या महिला को बच्चा पैदा होता है तो यही माना जाएगा कि उस इस्त्री का पती ही उस बच्चे का पिता है या बाप है मतलब जिस व्यक्ति से इस महिला की साधी मई मा में हुई है वह व्यक्ति ही इस बच्चे का बाब या पिता होगा या किसी इस्त्री या महिला के डिवोस जिसे हमिंदी में विवा विगटन या विवा विच्छेद भी कहते हैं हो गया है और विवा विगटन के उपरांद 280 दिनों के भीतर उस महिला या इस्त्री को कोई बच्चा पैदा होता है तो उस बच्चे का पिता वही व्यक्ति होगा जिससे उस इस्त्री का डिवोस हुआ है दोसे साथ ही मित्रों आप एक बात और जान लें कि यद किसी महिला का डिवोस जनवरी मा में होता है या किसी भी मा में हो जाता है और उसकी दुबारा साधी किसी और व्यक्ति से होती है और उस साधी होने के बाद उस महिला को एक महिने दो महिने चार महिने बाद अगर कोई बच्चा पैदा होता है तो उस बच्चे का पिता वही व्यक्ति होगा जिससे अभी उसकी रिसेंट साधी दो चार पाँच महिने पहले हुई है वही व्यक्ति उस बच्चे का पिताया बाप होगा दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंदाई होगी अगर आपको ऐसे ही लाफुल जानकारी चाहिए तो आप हमारे टूप चैनल अनुपमंत्रा को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथी साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली ऐसी लाफुल जानकारी आप तक पहुचे सबसे पहले